अगर आप भी मेरी तरह के student हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुए दा बिन्फिसियल होने वाली है सी हमारे पस अपने study notes तो है ही तो हम उन्हें sell करके पैसे earn कर सकते हैं आज मैं आपको एक platform के बारे में बताने वाला हूँ जहां बस हमें अपने notes को upload करना है और फिर छोड़ देना है जितनी बार हो document sale होंगे उतनी बार हम उनसे पैसे earn कर सकते हैं और इस platform पे बस हम अपने old notes को इन ही class notes को, test paper को, practice quiz को, exam study guide को या old home work है इन सब को upload कर सकते हैं और notes किसी भी type का हो सकता है, handwriting भी हो सकता है, typed भी हो सकता है और जो रुड़ नहीं क्यों English में ही हो, किसी भी language में हम उसको upload कर सकते हैं तो उस platform का नहीं में study pool और वहां पे notes upload करना बहुँ जादा easy है मैं मेरा खुद एक account बनाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि कैसे आपको आएगी चीज़ों करना है तो ही मैं आ चुका है उस website पे आपको simply इस पे आने के लिए अपने browser पे study pool.com सरच करना है या मैंने इसका link नीचे description में दे दिया है तो आप वहां सभी इस पे आ सकते हो जब आप इस पे पहली बार आओगे तो आपको भी कुछ ऐसा ही interface देखने को मिलेगा अगर आप phone के browser से इस पे आते हो तो भी interface similar सा ही होगा तो यहां हमें start करने के लिए सबसे पहले अपना account मनाना होगा और account मनाने के लिए हमें यहां जो एक red sign up दिख रहा है इस पे click करना होगा फिर हम आजाएंगे इस page पे और यहां पे आप देख सकते हूँ जो top earner है उन्होंने अब तक कितना earn किया है बस अपने notes and documents उगरा को sale करके यहां पे और इसमें ऐसा नहीं हमारा एक document इतनी बार ही sale हो पाएगा इसमें हमारा एक document कितनी बार भी sale हो सकता है और जितनी बार हो sale होगा उतनी बार we can make money from them एक document के sale होने से up to 10 dollar हम earn कर सकते हैं जो कि यहां पे mention भी किया हुआ है और documents upload कैसे करने हैं तो मैं मेरा खुद का एक notes यहां पे आपको upload करके दिखाता हूँ upload करने के लिए सबसे पहले हम click करेंगे upload file पे और यहां से अपने file को choose कर लेंगे जो हमें upload करना है तो मुझे अभी मेरा NLM का sort notes मिला तो इसे ही upload करते हैं upload करने के लिए simple हमें यहां open पे click करना है और यहां पे हमारे यह upload होना शुरू हो गया upload पूरा होने के बाद यह सो करेगा upload completed और हम बस यही करने अपने files को यहां पे upload करके छोड़ देना है document को अप्रूब होने में दो घंटे से लेकर 48 घंटे के बीच का समय लगता है और एक बार वो अप्रूब हो गया तो फिर ओसेल होना शुरू हो जाएगा और अगर आपको बस time नहीं एक एक करके documents को upload करने का तो आप directly ओ फोल्डर ही यहां पे upload कर सकते हो जिसके अंदर आपके सारे documents अभी लेबल है यह website खुद ही उन सारे documents को separate होगरा करके आपको दे देगा और यहां हम जितने चाहें उतने documents upload कर सकते हैं जितने documents upload करेंगे उतने chances होंगे उनके multiple time sale होने के second thing जैसे ही आपका document अप्रूब होगा या जैसे ही आपका document sale होगा उन सबका note figure sun आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा note figure sun center में और अगर आपको चेक करना है अब तक कितने पैसे बने तो उसको चेक करने के लिए आपको यहां पर menu में जाना है और menu में जाने के बाद फिर my balance फिर आपको सारे options दिख जाएंगा यही total balance कितना है pending balance कितना है या available balance कितना है और जो भी amount earn करेंगे उस पोई draw करने के लिए हमें यहां पर withdraw वाले बटन पर क्लिक करना होगा फिर withdraw वाला page open हो जाएगा और withdraw करने के लिए हमार पस यहां पर बहुत सारे options मिल जाते हैं जैसे कि Payoneer, PayPal, Wine, Western Union, Check, Impesa and ACH Bank Deposit तो इन में से कोई method को use करके money को withdraw कर सकते हैं सारे बिल्कुली safe method हैं तो बस इस वीडियो में यही था क्योंकि old notes and documents तो हमारे पस वैसे ही पड़े हुए हैं तो क्यों न उनको सही जग रखते हैं क्योंकि ऐसे भी वो पड़े रहेंगे बट अगर यहाँ पर उनको डालते हैं तो sell होते हैं तो कुछ money अनकर सकते हैं उनसे तो that's it for this video जल मिलते हैं नेक्स व्लॉग में बाई